हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? आशा है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे का जो Group D का पीटी होता है, Physical efficiency test, जो दौड़ होता है हज़ार मीटर का, उसके बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों कि हमने किस प्रकार से अपना Group D में जो जॉब लिया था वो किस प्रकार से अपना पीटी को क्लियर किया था। अभी तो दोस्तों मैं रेलवे में जेई बन चुका हूँ, जीडीसी एग्ज़ाम देके। उसके पहले मैं दोस्तों Group D में कार्यरत था ट्रैक मेंटेनर के रूप में। आप अगर से मेरा पिछला वीडियो देखे होंगे तो आपको मालूम होगा। तो दोस्तों अभी तो मैं इंजीनियर बन चुका हूँ, लेकिन दोस्तों इसके पहले मैं ट्रैकमैन था और हमने भी क्या किया था कि Group D का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया था ओपन वैकेंसी वाला सबसे पहले। इसके बाद दोस्तों हम हमने भी पीटी क्वालिफाई किया था, Physical efficiency test जो दौड़ होता है। तो वही उसी का एक्सपीरियंस मैं आज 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 जो है आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो दोस्तों हम ये बताना चाहते हैं कि हम Physical एफिशिएंसी का टेस्ट किस प्रकार से, मतलब उसका जो तैयारी है वो किस प्रकार से किए थे, ताकि आप लोग भी कर सकें। क्योंकि बहुत बहुत सारे अभी जो बच्चे हैं वो इसके बारे में बहुत सारा डाउट है कि कैसे तैयारी करें, क्या करें, क्वेश्चन हमेशा पूछते रहते हैं। तो दोस्तों देखिए क्या करना है आपको कि आपको क्या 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 करना है कि देखिए कि जो बच्चे तो किसान के घर से बिलोंग करते हैं, थोड़ा घर में जो काम वाम करते हैं, थोड़ा शरीर से जो फिजिकली थोड़ा एक्टिव है, उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। उसको बस क्या करना है कि थोड़ा सा क्या करना है कि अगर जब रिजल्ट आती है तो रिजल्ट आने के बाद अगर जब उनका नाम आ जाता है, रिजल्ट आ जाता है उनका, तो थोड़ा थोड़ा क्या करना है कि सुबह में दौड़ना स्टार्ट करना है। आपको क्या करना है कि चेक करना है अपने आप को, पहले अपने आप को चेक करना है कि हम दौड़ पाते हैं कि नहीं। तो दोस्तों अगर से आप नहीं दौड़ पाते हैं, जितना टाइम दिया हुआ है, शायद चार मिनट पंद्रह सेकेंड है, उसमें आपको एक हज़ार मीटर का दौड़ करना है। तो आपको क्या क्या करना है कि चेक करना है सुबह सुबह। हम लोग ऐसे ही किए थे। फर्स्ट में तो हमसे भी नहीं हो पा रहा था, मैं नहीं दौड़ पा रहा था। शुरू में दौड़े तो पूरा पैर वैर सब दर्द करने लगा था, शरीर पूरा दर्द कर रहा था। लेकिन दोस्तों जब आपका दर्द करना स्टार्ट करे तो आपको छोड़ना नहीं है, दौड़ते रहना है, दौड़ते रहना है रेगुलर सुबह, ज़्यादा नहीं आपको दौड़ना है। डेली दो किलोमीटर सुबह दौड़ना है, वहाँ पे कितना एक किलोमीटर दौड़ना है। लेकिन क्या करना है कि आपको दो किलोमीटर का तैयारी करना है। आप कितने मतलब पहले तो क्या कीजिए कि आप टाइम देख लीजिए उतना दौड़ में जितना है उतना दौड़ पाते हैं कि नहीं। इसके बाद आप थोड़ा ज़्यादा दौड़िए ताकि आपका शरीर का जो है स्टेमिना बना रहे। दोस्तों आपको इसी प्रकार से कुछ क्या है कि डेली सुबह आपको रिजल्ट आने के बाद दौड़ने का प्रयास करना है। अगर जो आप दौड़ लेते हैं तब तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर जो आप नहीं दौड़ पाते हैं तो आपको उसको स्टेमिना को आपको बढ़ाना है धीरे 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 धीरे। एक महीना आपको टाइम लगेगा उस दौड़ को हासिल करने के लिए, अगर जो आप नहीं दौड़ पाते हैं तो। क्योंकि मेरे साथ ऐसा हुआ था, हमको एक हफ्ता टाइम लगा था वो टाइम को मैनेज करने के लिए। ज़्यादा हमें दिक्कत नहीं हुआ था। एक दोस्त तो मेरा ऐसा था जो कि अभी अभी वो तो जो वो भी है साथ में, लेकिन वो क्या है कि वो अभी वो अभी मतलब हम तो जेई बन चुके हैं, उसके पास क्वालिफिकेशन नहीं था, इसीलिए वो अभी वो ट्रैकमैन ही है। तो दोस्तों उसका वो क्या हुआ था कि दौड़ते दौड़ते क्या था, वहाँ जब गया था पीटी में तो दौड़ तो गया, दौड़ गया, उसके बाद वो मतलब पूरा इस टाइप से हो गया, बेहोश हो गया। बेहोश होने के बाद क्या हुआ कि उसको एंबुलेंस आया रेलवे का, तुरंत उसको हॉस्पिटल में ले गया। तो फिर भी क्या है कि भगवान की दुआ से उसका जो है पीटी क्लियर हो गया था, टाइम के अंदर वो दौड़ गया था। तो उसको मतलब डाउट था कि हमको होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा। लेकिन दोस्तों जब पीटी के बाद फाइनली रिजल्ट आया तो उसका हो गया था, वो बहुत खुश था। तो दोस्तों इसी प्रकार से कुछ होता है कि जो थोड़ा शरीर से मतलब फिजिकली थोड़ा जो एक्टिव नहीं होते हैं बच्चे, सिर्फ पढ़ने में रहते हैं, मतलब थोड़ा जो सुकुवार जिसको बोला जाता है उस टाइप के होते हैं, उनको थोड़ा दिक्कत होता है। तो उसके क्या करना है कि आपको पहले ही से रेडी रहना है। तो इस प्रकार से आप दौड़ जो है दोस्तों क्लियर कर सकते हैं। हम भी हम भी इसी प्रकार से कुछ क्लियर किए थे। तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बस क्या करना है कि जब आप इतना पढ़ लिए हैं तो आप फिजिकली भी थोड़ा फिट होना पड़ेगा Group D के जॉब के लिए, क्योंकि उसमें चाहिए, उसमें क्या है कि उतना ज़रूरी होता है, उतना आपको एक्टिव होना पड़ेगा, क्योंकि Group D का जो काम होता है थोड़ा हार्ड वर्क होता है। तो हार्ड वर्क में आपको थोड़ा फिजिकली फिट होना पड़ता है। फिर उसके बाद दोस्तों होता है वज़न उठाने की बात। तो वज़न क्या है दोस्तों, वज़न भी शुरू शुरू हमसे भी नहीं उठ रहा था, उठ रहा था थर्टी फाइव के जी। उस समय शरीर भी थोड़ा कमज़ोर था, बच्चे टाइप के थे, तो थर्टी फाइव के जी हमसे भी नहीं उठ रहा था। तो आपको क्या करना है कि उसके लिए भी प्रैक्टिस स्टार्ट करना है। शुरू में क्या करना है कि आपको पैंतीस के जी होता है वहाँ पे, लेकिन आपको उससे ज़्यादा एक दो के जी ज़्यादा का तैयारी करना है, उसको आपको उठाने का कोशिश करना है। देखिए सबसे मेन जो होता है उठाना ही होता है। अगर से उठ गया तो सौ मीटर जाना दो मीटर दो मिनट में कुछ भी नहीं है, आप आराम से चले जाइएगा, पैदल भी हिट के भी जाइएगा तो आप चले जाइएगा दो मिनट में सौ मीटर। लेकिन दोस्तों सबसे मेन क्या होता है कि उसको उठाना। आप अगर जो उठा लिए तो आपका काम बन गया। तो वही आपको प्रयास करना है कि उठाना है, घर में उठा उठा का प्रयास करना है, मतलब जब आप तैयारी करेंगे तो। लेकिन दोस्तों वहाँ पर जब जाइएगा, हम गए थे वहाँ पर, तो हमको हम लोग क्या था कि उठा उठा के दे रहा था, मतलब ऊपर रखा हुआ था, नीचे से नहीं उठाना था, ऊपर रखा हुआ था, ऐसे उठाना है, कंधा पे रखना है। वो जो बोरी होता है ना बैग, वो क्या बोलते हैं, मतलब सूत्री का बोरा जो होता है जिसमें चावल चावल आता है, वही बोरा था, उसी में भरा हुआ था, ऊपर रखा हुआ था बेंच पे, ऐसे वो उठाते उठाए थे और लेके चले गए थे। तो नीचे से उठाने में ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, लेकिन अगर जो ऊपर रखा है, कोई कोई बोर्ड में क्या होता है कि ऊपर रखा रखा होता है, कहीं कहीं नीचे रखा होता है, तो सबका अलग अलग क्राइटेरिया होता है, थोड़ा डिफरेंस होता है। तो आपको अगर जो ऊपर रखा है तब तो कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है, लेकिन आपको नीचे रखा है तो थोड़ा उठाने में प्रॉब्लम होता है, आपको उठाने में कोई भी हेल्प करने वाला नहीं है। कभी कभी कोई कोई बोर्ड में क्या होता है कि उठा के दे भी देते हैं लोग, उसको दौड़ के ले जाना है आपको हंड्रेड मीटर दो मिनट में। तो दोस्तों क्या है वहाँ पे क्या नहीं है इसके बारे में आपको नहीं सोचना है, बस आपको क्या करना है कि तैयारी होके जाना है, क्योंकि उन लोग अपने हिसाब से भी कुछ कुछ रूल लगाते हैं। तो आपको क्या करना है कि भरना है सैंतीस अड़तीस के जी भरना है, उसमें आपको उठाने का प्रयास करना है और दौड़ने का भी प्रयास करना है। दो मिनट दो मिनट रिजल्ट आने के बाद आप क्या कीजिए कि सुबह सुबह ये डेली ट्राई कीजिए। पहले आप क्या कीजिए कि दौड़ के आइए, दो किलोमीटर डेली दौड़िए जाके सुबह। दौड़ के आने के बाद आप ये जो है वज़न उठाने वाला है उसको आप कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से आप अगर ये करते हैं तो आपका आपका अगर जब पहले से फिजिकली थोड़ा एक्टिव है तो आपको एक हफ्ते में हो जाएगा। लेकिन अगर आप फिजिकली पहले से एक्टिव नहीं है तो आपको टाइम लग सकता है, एक महीने का टाइम लग सकता है। हम लोग तो थोड़ा फिजिकली फिट थे पहले से, घर वर में काम करते थे थोड़ा, तो फिजिकली थोड़ा एक्टिव थे, इसीलिए क्या था कि हम लोग का एक हफ्ता में हो गया था, एक हफ्ता दस दिन में हो गया था। तो दोस्तों इसी प्रकार के हुआ था, इसी प्रकार से हमारा कुछ हुआ था Physical efficiency test. दोस्तों बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन पूछा था, इसीलिए मैं हमने सोचा कि हम भी बताइए देते हैं। तो दोस्तों आप Group D में आइए, कोई दिक्कत नहीं है, ज्वाइन कीजिए। और लेकिन क्या है कि आपको स्टडी जारी रखना है, क्योंकि दोस्तों Group D का जो जॉब है वो क्या है कि सपना नहीं होते हैं किसी का, वो मजबूरी है। मजबूरी है, कोई नहीं कह सकता है कि मेरा Group D में जाना सपना है। सपना आप नहीं बोल सकते हैं, वो मजबूरी है। तो दोस्तों कोई ना कोई मजबूरी में आता है, लेकिन दोस्तों आप मजबूरी में आते हैं, Group D ज्वाइन करते हैं, तो आपको क्या करना है कि स्टडी को जारी रखना है। आप स्टडी अगर जो अच्छा से करते हैं, डेली तीन चार घंटा, मतलब तीन चार घंटा या दो तीन घंटा भी आप समय देते हैं चौबीस घंटा में, तो दोस्तों आप जो पढ़े हैं वो आप याद रखिए, उसको भूलना नहीं है। आप आगे क्वालिफाई कर सकते हैं दूसरी एग्ज़ाम। रेलवे में भी अगर जो आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप प्रमोशन पा सकते हैं अच्छा से जीडी से एग्ज़ाम देके, गवर्नमेंट डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम। तो दोस्तों ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करना है, आप लोगों को समझ में तो आ ही गया होगा कि हमारा पीटी किस प्रकार से हुआ था और आपको किस प्रकार से करना है। आप बिल्कुल दोस्तों लग जाइएगा, हम जो बताए हैं ना वो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, पूरा हंड्रेड परसेंट मैं दावे के साथ कर रहा हूँ, क्योंकि ये करना है आपको, ये कीजिएगा और तब हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि हम क्या गलत बताए थे या सही बताए थे। इस टाइप से आप कीजिएगा तभी आपका Physical efficiency test निकलेगा, नहीं तो आपको दिक्कत हो सकता है, क्योंकि मेरा दोस्त के साथ हुआ था, वो बेचारा फिजिकली एक्टिव नहीं था इसीलिए, लेकिन फिर भी वो हो गया था, उसका दौड़ गया था, वो हिम्मत से दौड़ गया था अपना। तो थोड़ा हिम्मत भी आपको बना के रखना है दोस्तों, डरना नहीं है। Physical efficiency test में आप जाइए, कॉन्फिडेंस से जाइए, दौड़िए। आपको क्या है कि गोल गोल चक्कर लगाना होता है, तो वहाँ पे क्या होता है कि थोड़ा सा दिक्कत क्या होता है कि बहुत सारे लोग होते हैं, तो बहुत सारे लोग होते हैं तो थोड़ा धक्का मुक्की भी होता है, तो धक्का मुक्की होता है तो उसी चीज़ को आपको क्या करना है कि थोड़ा पहले से प्रिवेशन करके रखना है। आपको एक नहीं दो किलोमीटर का तैयारी करना है, ठीक है। दो किलोमीटर का तैयारी नहीं, बस प्रैक्टिस करना है दो किलोमीटर का। आपको तो चार मिनट पंद्रह सेकेंड में ही दौड़ लेना है एक किलोमीटर। हो सके तो आप चार मिनट भी मान के चलिए, चार मिनट में अगर आप एक किलोमीटर दौड़ लेते हैं तो आपका पीटी आराम से कंप्लीट हो जाएगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। हमारा वीडियो अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो ज़रूर से ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि दोस्तों हम रेलवे से रिलेटेड और इस टाइप का पर्सनल एक्सपीरियंस का वीडियो मैं अपने चैनल पे लाता रहूँगा। क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा कि मैं जेई बन चुका हूँ, तो और भी उसी के बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। जाने से पहले कृपया लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप अगर जी किसी भी और भी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम ज़रूर उसके ऊपर वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।